Hi everyone, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं VLOOKUP with empty cell। अब इसका क्या मतलब है, चलिए समझते हैं। फर्स्ट एग्जांपल हम देखते हैं जिसमें हमारे पास प्रोडक्ट के नेम है, मंथ है और सेल्स प्रेजेंट है, और हमें क्या करना है कि एक प्रोडक्ट के बेसिस पर उसकी सेल्स निकालनी है। अब जो प्रोडक्ट के बेस पे हमें सेल्स निकालनी है वो अगर हम अपने डेटा में देखते हैं तो यहाँ पर सेल्स अवेलेबल नहीं है। अब इस केस में VLOOKUP क्या करेगा वो पहले हम निकाल के देखते हैं। इक्वल टू प्रेस करते हैं और लिखते हैं VLOOKUP, ब्रैकेट करेंगे ओपन, लुकअप वैल्यू पूछता है ये हो जाएगी, कॉमा टेबल एरे पूछता है तो ये वाला हो जाएगा, comma column index number one two three, then comma यहाँ पर फॉल्स, ब्रैकेट करेंगे क्लोज और एंटर। तो इस केस में इसने हमें क्या आउटपुट दिया, ज़ीरो। यहाँ पर हमारे पास डेटा बहुत छोटा सा था जिसमें हमने क्या किया, जिस भी प्रोडक्ट के बेस पे हमें सर्च करना है उस प्रोडक्ट का हम देख सकते हैं कि कोई भी सेल्स प्रेजेंट नहीं है। तो ऐसा हो सकता है कि या तो सेल्स कोई लिखना भूल गया है या फिर कोई सेल्स हुई ही नहीं है, दोनों में से कोई भी कारण हो सकते हैं। बट यहाँ पर हमें ज़ीरो दिखा रहा है तो which means क्या है कि हम ये समझेंगे कि ज़ीरो मतलब उस मंथ इस प्रोडक्ट की कोई भी सेल्स नहीं हुई है। तो यहाँ पर कंफ्यूजन क्रिएट हो सकती है जब ये ज़ीरो डिस्प्ले कर रहा है। तो हमें क्या कराना पड़ेगा, इस ज़ीरो को रिप्लेस कराना पड़ेगा हमारे अपने टेक्स्ट से। हम क्या कर सकते हैं कि ज़ीरो को रिप्लेस करा सकते हैं या तो ब्लैंक से, कि ब्लैंक आएगा तो हम समझ जाएंगे कि हाँ कोई भी डेटा एंटर नहीं हुआ है, और या फिर हम टेक्स्ट से भी करवा सकते हैं कि डेटा is not available, जो भी आप चाहते हैं आप वो करवा सकते हैं। बट वो हम करेंगे कैसे, सबसे पहले हम चेक करेंगे कि ये जो हमने VLOOKUP लगाया इसने हमें आउटपुट क्या दिया। तो इसने हमें आउटपुट दिया ज़ीरो, which means हम ये चेक करा सकते हैं कि जो भी हम VLOOKUP चला रहे हैं वो VLOOKUP अगर हमें ज़ीरो दे रहा है, मतलब उसकी लेंथ अगर ज़ीरो के बराबर है तो आप हमारे अकॉर्डिंग काम कीजिए, अदरवाइज आप VLOOKUP का यूज करके वैल्यू ला के दीजिए। अब इसको मैनुअली करके देखते हैं। मैनुअली कैसे करेंगे, F2 पहले आप प्रेस कीजिए, ठीक है। हमें करना क्या है, कंडीशंस लगानी है, चेक ही तो करवाना है ना। तो कंडीशन लगाने के लिए हम क्या करते हैं, इफ का यूज करते हैं। सो सबसे पहले हम यूज करते हैं if, bracket करते हैं ओपन। अब इफ के अंदर हमें करना क्या है, लेंथ चेक करानी है। किसकी लेंथ, इस VLOOKUP की, कि ये VLOOKUP हमें जो आउटपुट दे रहा है वो उसकी जो लेंथ है वो बराबर होनी चाहिए ज़ीरो के। अगर वो ज़ीरो के बराबर होती है तो हम अपना टेक्स्ट देंगे कि हमें क्या प्रिंट करवाना है। तो मतलब यहाँ पर हमें लेंथ चेक करवानी है तो हम लेन फंक्शन का यूज़ करेंगे, ब्रैकेट करेंगे ओपन। अब लेन के अंदर जब ये टेक्स्ट पूछता है तो उस टेक्स्ट में हम इस VLOOKUP को देंगे, ठीक है। हम क्या चेक करवा रहे हैं कि आप इस VLOOKUP वाले फॉर्मूला को चेक कीजिए, जो भी वैल्यू ये आपको रिटर्न करता है, ठीक है, ये कुछ ना कुछ तो रिटर्न करेगा, तो ये जो भी रिटर्न करेगा वो वैल्यू की आपको लेंथ कैलकुलेट करानी है। लेंथ फंक्शन क्या कर रहा है, लेंथ कैलकुलेट कर रहा है। अगर वो लेंथ बराबर होती है जीरो के, हमने कंडीशन दे दी कि VLOOKUP से आपको जो भी आउटपुट मिलता है उसकी आपको लेंथ चेक करनी है। अगर वो जीरो के बराबर होता है तो कॉमा, अब ये पूछता है वैल्यू इफ ट्रू, अगर आपको ब्लैंक प्रिंट कराना है तो वो भी आप करा सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, डबल बा-, दो बार डबल इन्वर्टेड कॉमा को यूज करना पड़ेगा विदाउट स्पेस के, तो आपका ब्लैंक प्रिंट हो जाएगा। बट अगर आप इस ब्लैंक की जगह कोई टेक्स्ट प्रिंट कराना चाहते हैं तो डबल इन्वर्टेड कॉमा में ही आपको टेक्स्ट देना होगा। जैसे मैं दे देती हूँ डेटा इज नॉट अवेलेबल, ठीक है, ये मैंने टेक्स्ट दे दिया। ये तो हो गया वैल्यू इफ ट्रू, बट अगर ये वाला पार्ट ट्रू नहीं होता है तो आपको क्या प्रिंट करना है वो हम यूज करेंगे इसके बाद। कॉमा के बाद ये पूछता है वैल्यू इफ फॉल्स, अगर ये ट्रू नहीं होता है तो आपको क्या प्रिंट कराना है, तो उसमें हमें वापस से क्या चाहिए, वैल्यू ही चाहिए। तो हम फिर से VLOOKUP चला देंगे, ब्रैकेट करेंगे ओपन, लुकअप वैल्यू हो जाएगी ये, कॉमा टेबल एरे हो जाएगा ये, कॉमा कॉलम इंडेक्स नंबर वही थ्री, कॉमा और यहाँ पर फॉल्स, ब्रैकेट करेंगे क्लोज VLOOKUP वाला, देन लास्ट में इफ वाला भी क्लोज कर देंगे और एंटर कर देंगे। तो अब क्या होगा, जहां पर इसको वैल्यू नहीं मिलेगी, मतलब जो लेंथ हमने यूज करवाई थी वो अगर जीरो मिलती है तो उसकी जगह ये प्रिंट करवाएगा data is not available, but अगर जीरो नहीं मिलती है तो ये आपको वैल्यू लाकर देगा। ओके, आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। अब मूव करते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल पर। नेक्स्ट एग्जाम्पल में हमारे पास क्या है, प्रोडक्ट कोड है और उनकी सेल्स है। ठीक है, यहाँ पर ये टेबल प्रेजेंट है जहाँ पर कुछ प्रोडक्ट कोड हैं और सेल्स अवेलेबल है। हमें क्या करना है, एक प्रोडक्ट कोड के बेसिस पर सेल्स लेकर आनी है, बट जहाँ जहाँ पर कोड प्रेजेंट है वहाँ पर तो इजीली सेल्स आ जाएगी, बट जहाँ पर नहीं प्रेजेंट है, मतलब हमारी जो लुकअप वैल्यू है वो क्या है, ब्लैंक है, वो सब में नहीं है। तो इसका एक तरीका क्या है, या तो हम इसको कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर दें, ठीक है, तो आउटपुट आ जाएगा। बट अगर यही बोला गया हो कि नहीं, आपको कोई चेंजेस नहीं करने हैं इस टेबल में और डायरेक्ट यहाँ से यहाँ आउटपुट लेकर आना है, तो आप कैसे करेंगे? मोस्टली इंटरव्यूज में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो उस केस में आप क्या कर सकते हैं, सबसे पहले हम नॉर्मल VLOOKUP चलाएंगे जैसे आप चलाते हुए आए हैं, ठीक है। इक्वल टू प्रेस कीजिए और लिखिए VLOOKUP, ब्रैकेट कीजिए ओपन, ये पूछता है लुकअप वैल्यू, तो हम ये वाला टेक्स्ट दे देंगे, ये वाला सेल क्योंकि यहाँ पर हमारी लुकअप वैल्यू है। देन कॉमा टेबल एरे, तो हम ये वाला दे देंगे। इसको कर दीजिए फ्रीज, क्योंकि आपको डेटा को जो है वो ड्रैग करके नीचे लाना है, तो आप इसको फ्रीज कर दीजिए वरना आपकी टेबल गड़बड़ हो जाएगी। F4 से आप इसे फ्रीज कर दीजिए। देन कॉमा प्रेस कीजिए, कॉलम इंडेक्स नंबर पूछता है तो वन और टू हो जाएगा। देन कॉमा लास्ट में दे दीजिए फॉल्स, ब्रैकेट कीजिए क्लोज और एंटर। तो अभी क्या हुआ है, ये 2500 यहाँ पर आ गया इसके हिसाब से। अब यही 2500 हमें इन तीन सेल्स में भी चाहिए, सेम टू सेम। अगर हम इसे ड्रैग करते हैं तो ऑब्वियस है कि आपको एन ए का एरर रिसीव होगा, जो हमने लास्ट वीडियो में भी पढ़ा था कि अगर लुकअप वैल्यू नहीं मिलती है तो एरर रिसीव होता है। बट यहाँ पर उसे वैल्यू मिल गई तो यहाँ पर एरर रिसीव नहीं हुआ, यहाँ पर वो वैल्यू ले आया। ठीक है, अब इसको हम चेंज कैसे कर सकते हैं, ठीक कैसे कर सकते हैं, इसको पहले हटा देते हैं। यहाँ पर जाते हैं और F2 प्रेस करते हैं तो ये फॉर्मूला ओपन हो जाएगा। अब हम इसमें कर क्या सकते हैं, लास्ट वीडियो में हमने इफ एन ए सीखा था, तो वो काम हम यहाँ पर कर सकते हैं। हम इफ एन ए का यूज कर सकते हैं या फिर हम इफ एरर का भी यूज कर सकते हैं। दोनों में से कोई भी फंक्शन आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो मैं इफ एन ए को यूज कर लेती हूँ। इफ एन ए, मैंने इनको बताया कि अगर आपको इस वाले VLOOKUP को यूज करने पर कोई एरर मिलता है तो ठीक है, इफ एन ए का मतलब यही है कि जो भी वैल्यू इसके अंदर पास की गई है अगर वो आपको एन ए का एरर प्रोवाइड कर रही है तो आपको क्या करना है, कॉमा के अंदर बाद में वैल्यू देंगे कि आपको क्या करना है। अगर एरर मिल रहा है तो आपको क्या करना है, सिंपली अपने ऊपर वाले सेल को पिक कर लेना है। अब ये ऊपर वाला सेल पिक क्यों किया है अभी थोड़ी देर में समझेंगे। ऊपर वाले सेल को पिक कर देना है, हमने ये बताया है, और अदरवाइज तो आप वैल्यू लाएंगे ही। तो ब्रैकेट करते हैं क्लोज और एंटर कर देते हैं। तो यहाँ पर ये एक्यूरेट वैल्यू लाया है, लेकिन जब मैं ड्रैग करती हूँ नीचे तो यहाँ पर भी ये वैल्यू लाया। सेम ऐसे ही और करते हैं तो यहाँ पर भी चेंज होके वैल्यू आ गई और वही सेम वैल्यू नीचे रिपीट हो रही है, बट यहाँ पर कोड चेंज हुआ तो वैल्यू चेंज हो गई और वही सेम नीचे रिपीट होगी, राइट। तो मतलब अब इसने बिल्कुल ठीक काम किया है। अब ये काम हुआ कैसे है ये समझते हैं। यहाँ पर जाते हैं, F2 प्रेस करते हैं, फॉर्मूला को ओपन करते हैं और हमने इसमें बोला क्या था कि अगर आपको ये वाला जो VLOOKUP है, ये वाला VLOOKUP अगर एरर लाता है, इफ एन ए में हमने यही चेक करवाया कि अगर ये वाला लुकअप आपको एरर लाके देता है तो आपको ऊपर वाली वैल्यू लेनी है, अदरवाइज आपको अपना लुकअप वैल्यू लाना है। तो यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ कोई एरर तो नहीं मिला तो इसलिए ये अपनी लुकअप वैल्यू ले आया, इस तक पहुंचा ही नहीं, डायरेक्ट इसने VLOOKUP का यूज किया और वैल्यू ले आया। बट यहाँ वाले केस में अगर हम देखते हैं तो यहाँ वाले केस में इस वाले VLOOKUP ने क्या किया, एरर दिया। एरर दिया मतलब इफ एन ए का काम शुरू हो गया। जब तक एरर नहीं देगा तब तक इफ एन ए अपना काम नहीं करेगा। तो एरर दिया इस वाले VLOOKUP ने क्योंकि यहाँ पर इसे लुकअप वैल्यू नहीं मिली, तो एरर देने के बाद हमने क्या बोला, अगर एरर मिलता है तो आपको अपने से ऊपर वाला टेक्स्ट पिक करना है। तो ये इस कॉलम में था, इसने अपने से ऊपर वाला टेक्स्ट पिक किया, मतलब बी ट्वेंटी थ्री को पिक किया। यहाँ आप, अगर आप देख पा रहे हैं तो बी ट्वेंटी थ्री है, तो इसने ट्वेंटी फाइव हंड्रेड सेम यहाँ पर प्रिंट करा दिया। और अगर इसको भी देखते हैं तो यहाँ पर भी इसे एरर मिला, इसने क्या किया, अपने से ऊपर वाला पिक किया, मतलब बी ट्वेंटी फोर। तो ऐसे ही आगे बढ़ता रहा और हमारा सॉल्यूशन आ गया। इसका एक और तरीका है, वो क्या तरीका है, इक्वल टू प्रेस करेंगे, सबसे पहले जी पहले लिख दीजिए इफ, ब्रैकेट कीजिए ओपन, और इफ के अंदर क्या कीजिए, आप चेक करवा लीजिए कि आपके इस वाले कॉलम में वैल्यू है या नहीं है। तो वो चेक आप कैसे कराएंगे, इज ब्लैंक के थ्रू, राइट। इस ब्लैंक के थ्रू हम ये वाली वैल्यू दे देते हैं, ब्रैकेट करते हैं क्लोज और कॉमा देते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, हमने ये वाला सेल दिया है तो इस ब्लैंक क्या करेगा, इस वाले सेल को चेक करेगा क्या ये ब्लैंक है। अगर ब्लैंक होता है तो वैल्यू if true, अगर ट्रू होता है तो हमें क्या प्रिंट कराना है। अगर यहाँ पर ब्लैंक मिलता है तो हमें बोलना है आप अपने से ऊपर वाला सेल ले लीजिए, कॉमा। अगर ब्लैंक नहीं मिलता है तो आपको क्या करना है, VLOOKUP चला देना है। तो आपको टेबल में से वैल्यू लेकर आनी है, वैल्यू किसके, इसके बेसिस पे, कॉमा इस वाले टेबल में से, कॉमा टेबल को कर दीजिए फ्रीज क्योंकि हमें ड्रैग करना है एफ फोर से, comma index number two, comma false, bracket करेंगे क्लोज और एंटर। तो यहाँ पर क्या हुआ, वैल्यू आ गई। क्यों? क्योंकि इस वाले सेल में इसे इस ब्लैंक मिला ही नहीं, इस ब्लैंक नहीं मिला तो ये वाला पार्ट एग्जीक्यूट हुआ ही नहीं, ट्रू वाला पार्ट एग्जीक्यूट नहीं हुआ, यहाँ पर फॉल्स वाला पार्ट एग्जीक्यूट हुआ जो था VLOOKUP, तो वो वैल्यू लेकर आ गया। अब अगर हम इसको ड्रैग करते हैं नीचे और इस वाले को ओपन करके देखते हैं तो यहाँ पर क्या हुआ, इस ब्लैंक हमने दिया था ये वाला सेल, राइट, तो इस ब्लैंक यहाँ पर एग्जीक्यूट हुआ। क्यों? क्योंकि उसे इस वाले सेल में ब्लैंक वैल्यू मिली, तो जब ब्लैंक मिली एग्जीक्यूट हुआ तो हमारा ट्रू वाली वैल्यू एग्जीक्यूट हुई, राइट। वैल्यू if true काम करेगी यहाँ पर, और वैल्यू if true में हमने क्या दिया है, हाँ, ऊपर वाले सेल को कंसिडर करने को बोला था, तो इसके ऊपर वाला सेल ये वाला हुआ, तो इसने ट्वेंटी फाइव हंड्रेड को पिक किया और वैल्यू if false चला ही नहीं क्योंकि यहाँ पर कंडीशन ट्रू हो गई थी। ठीक है, ऐसे ही आगे बढ़ता जाएगा और सारी वैल्यूज आपके लिए लेकर आएगा। I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। तो ये दो एग्जाम्पल्स थे जहां पर हमारे पास लुकअप वैल्यू नहीं थी और या फिर लुकअप डेटा नहीं था, तो हम उसको कैसे सॉल्व करेंगे वो हमने सीखा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye bye.